हेलो ग्राइज कैसे हैं आप लोग मैं विशाल जा आपका वेलकम करता हूं आपके अपनी यूट्यूब चैनल टैक हम रहें में आज की वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाली है क्यों कि मैं आपको आज इस वीडियो में सोसल मीडिया मार्केटिंग के बारे में बतान करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा आज इस वीडियो बनाने का मेरा मोटिव क्या था तो वह यह है कि मैं आपको कुछ सोसल मीडिया मार्केटिंग के बारे में बहुत ही जरूरी इंफॉर्मेशन बताने आया हूं तो मैं आपको बहुत अच्छे से और तुद पॉ उनके लिए तो मैं ट्राइ करूंगा कि बहुत टीपली उनको ले जाओं उससे पहले आज की वीडियो में हम क्या करने वाले वह मैं आपको एक ब्रीफली बता देता हूं कि आज की वीडियो में हम सब्सक्ट्राइब होता कै और इस जम्राइब की वीडियो में हम समझने वाले थो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें तो चले जदा देरी ना करते तो समझते हैं पहले है तो जो करते हैं उसका यूज करते हैं तो उसमें हम सोसल मीडिया और जो सोसल लेटवर्क्स हैं उनको हम मार्केट करने के लिए यूस करते हैं किस किस लिए मार्केट करने के लिए किसी कंपनी के प्रॉडक्ट को की प्रॉडक्ट है है कि स्के ठोल साया के-जास uh को मार्केट कर सकते हैं यहीं हमारे देखने लायग होती है कि हम किस तरह है कि हमार कुल करते हैं यह सारी क्राइब einsam कि हम सुझल मीडिया जितने इनी graph उनका user करते हैं कि सीब चीठrak को किसी भी वो डॉक्रॉडक्ट नायुद करें रहे कुछ हो तो तो उसको हम मार्केटिंग करने के लिए सोसल मीडिया का यूज करते हैं जिससे कि हम अपने प्रॉड़क्ट वो हमारा खुद का प्रॉड़क्ट हो सकता है या किसी कंपेनी का प्रॉड़क्ट हो सकता है उसको हम मार्केट करते हैं तो यही सोसल मीडिया मार्केटिंग होता है आपको अच्छे से क्लियर वह होगा कि सोसल मेडिया मार्केटिंग एक्च्वल में होता क्या है तब तभी मैं आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट पॉइंट के और तो अगला जैसे मैंने बतायाता है सुरुवात में कि आज हम सिर्फ मेंली दू चीज़ों पर हमारा फोकस रहेगा एक तो है सोसल मेडिया मार्केटिंग होता क्या है और दूसरा एकी यह कितने की होता है कितने टाइप सो होते हैं सोसल में मार्केटिंग तो अज इन दूनों पर bertमंशल ने की कोशिश करूँगा और तो यहाँ पर है की six किस टाइप आफ सोसल मीडिया मार्केटिंग हमारे होते हैं तो वो कौन-कौन से होते हैं वो देख लेते हैं सबसे पहला हमारा होता है सोसल नेट्वर्क तो social networks, social media marketing का जो marketing type है, वो है social network. Social network किस तरह से हम इसका इस्तबान करके marketing कर सकते हैं, वो आईए समर्जते हैं, ठीक है? ज्यादा लोग क्या सोचते हैं? जो social media marketing sites होती है, उनको imagine करने के लिए तयार की जाती है. तो जो social networking site है वो एक ऐसा platform है जो social networking site होती है वो इस तरह का platform है जो लोगों को allow करती है कि वो अपने similar background से या फिर similar interest को connect करें online समझें कि जो सोसल नेटवर्किंग जितनी भी साइट होती है वो एक ऐसा प्लैट्फॉर्म है जो लोगों को अलाव करता है लोगों को अनुमति देता है कि वो अपने किसी अपने जोंसा भी उनका बैग्राउंड है या फिर उनका जो भी इंट्रेस्ट है उसको वो ओन्लाइ उसको रेप्रेजेंट करता है और यह हो सकता है फेस्टॉक हो सकता है सोसल नैट्वर्किंग इंस्टाग्राम ट्विटर यह जो सोसल साइट से यह टॉप थ्री सोसल साइट में आपको बता रहा हूं और जो आज के समय की टॉप थ्री सोसल साइट में से एक है Instagram, Facebook, Twitter समय जो तो इसको हम कैसे इसकी थूरू कैसे हम marketing करते हैं ये सारा खेल social network का है कि जिस च्छै तरह के social media marketing होते हैं उसमें सब्सक्राइब social network में यह होता है कि जितने भी हमारे social networks होते हैं जिसे कि Facebook, Instagram Twitter, इनके थूरू हम कैसे अपना marketing कर सकते हैं वो सारी चीज़े हो दिये इसके अंदर कि उसमें हम अपने जो हमारा interest होता है या जो हमारा background होता है उसको हम connect करते हैं online हम किस तरह से अपना marketing कर सकते हैं वो सारा हम social network के थूरू कर सकते हैं समय में आ रहा हुआ आपको दिरी दिरी आप समझेंगे इसके बार में कि जिद्री भी social network होते हैं उनके तरह हम कैसे अपने product को या फिर अपने product को कैसे हम sell कर सकते हैं वो सारी चीज़ें इसके अंदर आ दिया दूसरा type कौन सा होता है दूसरा होता है हमारा social news तो जो social news टाइप दूसरा type होता है हमारा social media marketing का उसमें क्या होता है कि जो social news जितनी भी sites है वो हमें allow वो user को allow करती है कि आप कोई से भी जो news आप पोस्ट कर सकते हो और यह भी allow करती है कि जो users है हम लोग वो वो submission के लिए वोट भी कर सकती है और उसके जो effect को overall यह नदब यह जो social news होता है वो एक तरह चापके जितरे भी overall effort लगेंगे उसको overall वो exposure देता है और अगर in practice बात करें इसका मतलब यह है कि जितने भी link होंगे वो highest number of votes अगर वो पाते हैं तो वो इसके तरू आप यह सारी चीज़े कर सकते होंगे कि तरू भी हम कैसे अपना marketing कर सकते हैं वो आपको समझे ना है कि social news जितनी भी sites होती है उसके तरू हम कैसे marketing कर सकते हैं वो इसमें सारा खेले ठीक है अगला हम देखते हैं अगला type अगला है micro blogging micro blogging क्या होता है यह समझते हैं जो micro blogging platforms होती है वो users को मतलब users जितने भी micro blogging platform को use करते हैं तो वो अपने users को allow करती है कि वो जो short return पोस्ट कर सकते हैं मतलब जितने भी short तरीके होते लिखने के वो सारे चीज़े वो इस platform पर post कर सकते हैं जो include जो links भी include करती है अपने product और service sites को आप अपना उसमें क्या-क्या include कर सकते हो वो यह है कि आप अपना product इंक्लूट कर सकते हो और social site भी include और साथी link भी include कर सकते हैं ठीक है और जो micro blogging sites होती है वो typically एक वाल की तरह होती है या फिर news speed की तरह हम इसे कह सकते हैं जो अलाव करती है specific मतलब किसी खास तोर पर हम कुछ लोगों को share कर सकते हैं अपने जो followers के साथ आप share कर सकते हो तो वो यह सारी चीज़े यह platform आपको अलाव करता है और इसमें जो most जानने लाइक बात यह है micro blogging platform के बारे में कि यह जो Twitter यह क्या करता है जो माइक्रो ब्लॉगिंग है platform इस Twitter मतलब यह तरह से Twitter है और विद मोर्दन 321 मिलियन जो एक्टिव इसके एक्टिव यूजर्स है मतलब कितने लोग माइक्रो ब्लॉगिंग platform को यूज करता है वो 321 मिलियन मंथली एक्टिव यूजर्स आप इसमें पाएंगे कि आप समझते हो कितने लोग इसका एक्टिवली कितने लोग इसको पसंद करते हैं या कितने लोग इसके यूजर्स है और तो आप इससे भी किस तरह से मारकेटिंग कर सकते हो समxisर वे 123 चैंब हो कि कितने लोग इसकी यूजर्स होंगे और आफिछी अभी टाइम टु टाइम टो और बढ़ेंगे अगला हमारा सोचल मेडिया टाइब है सोचल मेडिया मार्कटिग का टाइप जो है वह यह है व कि बुक मार्किंग साइट्ट क्या हो दिए वो देख लेते हैं जो डिए वो यूज की जाती है और और लिंक को करने के लिए जो बुक मार्किंग जितने भी साइटस होती है जितने भी वह आपके लिंक को आपने जो और है उसको सेव करने के लिए आप इसका इस्तमाल करते हो तरूब इंटरनेट पहले थो रहा कि दुरू जो एक ओनले रिजॉर्स एंड वेब साइट है ठीक है और जो यह साइट्स होती है वो टिपिकली अलाव करती है यूजर को टैग करने के लिए यह फिर केटेगराइज करने के लिए लिंक्स को हाना और इसको और इसी बनाने के लिए कि जो आपके specific groups of followers को और यह एक चीज को मतलब यह किस चीज को बहुत इजी बना देती है वो जो आपके specific group of followers होते हैं उनको बहुत ही इजी बना बना देते जैसे कि आप उनसे connect कर वाओ इस लिए तो इस तरह से इसका यह काम होता है और जो आप पिंट्रेस्ट पिंट्रेस्ट एक ग्रेट इग्जैम्पल है इसका जो बहुत ही यूजली successful हुआ था as a bookmarking sites अगर हम देखें और जिसके जो एक्टिव यूजर मंतली थे वो 300 के करीबन थे और जो त्रू जो पिंट्रेस्ट का CEO थे बैन सिल्वर मैं उन्होंने एक बात कही थी उन्होंने एक डिस्क्राइब किया था कि जो यह साइट्स है वो कैटलोग ऑफ आइडिया यहां पर है तो आप समझे कि यह कितनी आइडियास से भरी हुई यह साइट है वह थी इसमें स्कोप एक तरह से कह सकते हो और आप यहां पर बहुत ही बहतर कर सकते हो तो यह थी हमारी बुकमा को है मीडिया शेर यह मीडिया शेरिंग वो अपने यूजर को करती है कि एक शेर करने के लिए उद्र बेडिया ओनलाइन वह क्या कैस शेर कर सकते हैं वह चीज़े समझते हैं सबसे पहले वह कोई इमेज या फिर वीडियो हो सकती है डॉब यह सारी चीज़े आप इस प्लाटफॉर्म के तुरू शेर कर सकते हो यूटूब यूटूब है यूटूब है यूटूब का इसे वीडियोज इमेज़ेज हम यूटूब पर अपना पोस्ट करते हैं तो यूटूब पर डालते हैं जिससे कि वह तरह से मीडिया शेरिंग की केटिगरी में आ गया तो यूटूब मीडिया शेरिंग का ही अपने पार्ट करते हैं कितने सारे लोगो से और लोग अपने कितने प्रभावित करते हैं जिसे कि मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर करते हैं आप भी यूटुब पर है तो आप भी समझ सकते हैं कि यूटुब कितना बड़ा प्लाटफॉर्म है और कितने कितना यह वर्डवाइड फॉलो किया जाता है या कितना वर्डवाइड हुजली लोग इससे देखते हैं तो आप समझ सकते हो कि यूटूब कितना वैंलोन है इसके तुरूं क्या करते हैं यह कैसा प्लाटफॉर्म एगजी सफ़चे करते हैं यह मीडिया शेरिंग खेड़े हैं हैं हमारा Community blogs Community blogs को थोड़ा अध्यान से समस्ते हैं ठीक है यह हमारा वैसे लास्ट प्रणाब्ट भी तो जो Community blogging की website होते हैं यह क्या प्रवाइड करते हैं यह कुछ essential service provide करती है वो क्या होते है जो वह help करती है communicators को करने के लिए किस्ते एक मुंदने एक तरह से अपनी और के च्रीश करने के लिए आप कम्यूटि ब्लॉग्स का प्लाटफारम का यूज जो भी आपके के प्मुद्राइब कर सकते हो कि उनसे कुछ सवाल कूछ सकते हो जिससे कि वह आपको अगर रेप्लाइब कर तो आप उनसे धी ज्याद हो से कनेक्ट कर सकते हो और अगर वं कुछ इंप ल की बात करें तो जो कम्यूनिटी ब्लॉग्स इन में क्या क्या चीज़ें इंग्लूड होती है वो देख लेते हैं इसमें मीडियम होता है यह और यह अगर देखे तो न्यू ओनलाइन प्लेशिंग प्लाटफॉर्म है जो डेडिकेटेड होता है और इसमें माइक्रो प्लाटफॉर्म भी डिजाइन किया जाता है किसलिए मल्टी मेडिया और शॉर्ट फिर्म ब्लॉगिंग को शेर करने के लिए ठीक है और और जितने भी डिजिटल मार्केटिंग मार्केट है वो इस सोशल मेडिया की और शिफ्ट हुए है और यह डे बाइडे चेंज होता ही जा रहा है तो कम्मुनिटी ब्लॉग यही है कि इसमें आप किस तरह से लोगों से कनेक्ट कर पाते हो लोगों कैसे अपने आप अपनी और्डेंस को कैसे आप रीच करते हो वह सारी चीजिए इस कम्मुनिटी ब्लॉग्स के अंडर आ जा अहम आद वह वेरी इंपॉर्टन चीजें बताईए आपको आप से साजा घरने की कोई सब्सक्राइब का इस तो आज की वीडियो में आज की वीडियो मेरा वाचिं इस वीडियो थैंक